पाठ क्रमांक बारह, सपूत, लेखक श्री कृष्ण। बहुत पुरानी बात है। फुलेरा नामक एक आदर्श गाँव था। पुरानी यानी ओल्ड, आदर्श यानी रोल मॉडल। गाँव में हर तरफ़ स्वच्छता थी। गाँव की गलियों में नियमित रूप से झाड़ू लगाई जाती थी। गलियाँ यानी लेन्स, नालियाँ रोज साफ़ की जाती थीं। नालियाँ यानी गटर। लिपाई पुताई करके घर आँगन सुंदर रखा जाता था। लिपाई पुताई यानी व्हाइट वॉश और पेंटिंग। परिसर में बड़ी संख्या में पेड़ पौधे थे। कुएँ का पानी निर्मल रखने के लिए आवश्यक सावधानियाँ बरती जाती थीं। कुएँ यानी वेल, सावधानियाँ यानी प्रिकॉशंस, निर्मल यानी क्लीन एंड क्लियर। पनघट स्वच्छ और सुसज्जित था। पनघट यानी प्लेस फॉर ड्रॉइंग वाटर, सुसज्जित यानी वेल इक्विप्ड। एक दिन पनघट पर तीन स्त्रियाँ पानी भर रही थीं। वे अपने अपने लाडले के गुणों का बखान कर रही थीं। बखान यानी टू प्रेज। एक बोली, बहन, मेरा सपूत बड़ा विद्वान है। सपूत यानी गुड बॉय, विद्वान यानी इंटेलिजेंट। जब से शहर से पढ़कर आया है, चारों ओर उसकी धूम मची है। धूम मचना यानी टू बी पॉपुलर। बड़े बड़े ग्रंथ पढ़ लेता है। ग्रंथ यानी बुक्स। आकाश के तारों को देखकर उनके नाम बता देता है। देश विदेश की सभी बातों का उसे पता है। दूसरी ने जोश में झट से आगे बढ़कर कहा, अरे सखी, मेरे लाल जैसा बली तो दस पाँच गांवों में देखने को भी नहीं मिलेगा। पाँच सौ दंड बैठक वो हर रोज सुबह लगाता है। दंड बैठक यानी सिटअप्स। अखाड़े में जब ताल ठोंक कर उतर पड़ता है तो बड़े बड़े पहलवान तक उसका मुकाबला करने से घबराते हैं। अखाड़े यानी अरीना और रिंग। ताल ठोंक कर उतरना यानी to get ready with confidence. वो मेरा सपूत है।
अब तीसरी स्त्री की बारी थी, पर वो चुप रही। इस पर उन दोनों ने कहा, बहन, तुम चुप क्यों हो? लगता है तुम्हारा लड़का कपूत निकला। तीसरी स्त्री बिना किसी जोश या गर्व से बोली, बहनों, सपूत या कपूत जैसे शब्द तो मैं नहीं समझती, पर मेरा लाल मेरे लिए बहुत अच्छा है। वो सीधे साधे स्वभाव का साधारण किसान है। दिन भर खेत में जुटा रहता है। जुटे रहना, यानी टू इन्वॉल्व। शाम को घर का काम करता है। आज बहुत कहने सुनने पर वो मेला देखने गया है, इसीलिए मुझे पानी भरने आना पड़ा। तीन स्त्रियाँ अपने अपने सिर पर घड़ा रखकर चल पड़ीं। अभी वे दो चार कदम ही चली थीं कि पहली स्त्री का पुत्र आता हुआ दिखाई पड़ा। पास आते ही उसने अपनी माँ से कहा, व्याख्यान देने जा रहा हूँ। व्याख्यान यानी लेक्चर। भोजन वहीं करूँगा। यह कहकर वो तेज़ी से चला गया। तब दूसरी स्त्री का पहलवान पुत्र भी आता हुआ दिखा। वो मतवाले हाथी की तरह झूम रहा था। मतवाले यानी ड्रंक, झूमना यानी बाउंस। उसने अपनी माँ से कहा, माँ, आज दंगल में मैंने एक नामी पहलवान को बुरी तरह पछाड़ा। नामी यानी वेल नोन। पानी लेकर जल्दी घर पहुँचना, मुझे जोरों की भूख लगी है। यह कहकर वो घर की ओर बढ़ गया। अंत में तीसरी स्त्री का पुत्र भी आ पहुँचा। वो बड़ा ही सीधा सादा था। आते ही उसने अपनी माँ के सिर से घड़ा उतारकर अपने सिर पर रख लिया और बोला, माँ, तुम क्यों पानी भरने चली आई? मैं तो आ ही रहा था। माँ से घड़ा लेकर वो उत्साह के साथ घर की ओर चल पड़ा। ये देखकर अन्य दोनों स्त्रियों का सिर संकोच से झुक गया। संकोच यानी हेजिटेशन। उन्हें बोध हो गया कि कर्तव्य और सेवा के बिना ज्ञान एवं बल अधूरे हैं। बोध यानी टू रियलाइज़। वे समझ गई कि सपूत तो तीसरी स्त्री का बेटा ही है।